हेलो दोस्तों मैं हो दिरीप और गुड को चीनी का सबसे सेहतमन्द विकल्प माना जाता है। गुड में प्राकृतिक मिठास होती है जो खाने में स्वादिष्ट लगने के साथ ही सरीर के लिए बहुत फायदेमन्द है। गुड का इस्तिमाल सर्दियों में बहुत जाद किया जाता है। गुड में प्रोटीन, कॉलीन, बीटेन, बिटामिन, बीटुवेल, बीसिक्स, कॉलेट, कैल्शियम, आईरन, हासपोरस, मैगनिसियम, सेलेनियम, मैंगनीज, और कार्बोहाइडिट होता है। इसके तमाम गुणों की वज़ा से ही इसे सुपर स्वीटनर भी कहा जाता है। आईए जानते हैं इसके आठ हैदों के बारे में। अस्थमा में उप्योगी, अस्थमा और ब्रोंकाईट्स को रोकने का काम करता है। जिन लोगों को स्वसन संक्रमन यम सांस से जुड़ी कोई दिक्कत होती है, उन लोगों को गुड जरूर खाना चाहिए। तील के साथ गुड का सेवन करना और लाबदायक होता है। तील और गुड एक साथ खाने से सांस सम्मधि दिक्कतें दूर होती हैं। वेट लोस में कारगर गुड की थोड़ी सी मातरा वजन घटाने में बहुत मददगार होती है। गुड पोटेसियम का अच्छा स्रोत है जो इलेक्ट्रोलाइट्स को संतुलित करता है, मेटाबॉलिज में बढ़ाता है और मान स्पेशियों को मजबूत बनाता है। पोटे इसकी वज़ा से बलड प्रेसर का अस्तर सामानी बना रहता है। जिन लोगों का बलड प्रेसर कम रहता है उन्हें गुड खाने से काफी फायदा होता है। सर्दी और खांसी में फाइदे मिलती है जादा लाव के लिए गुड को गर्म दूद में मिला कर पिए आप इसकी चाय बना कर भी पी सकते है जोडों के दर्द को कम करता है गुड गठिया या जोडों के दर्द में भी आराम देता है जिन लोगों को ऐसी दिक्कत रहती है उन्हें रोज गुड खाना चाहिए अद्रक के साथ गुड लेने पर इसका असर जल्दी दिखता है इम्यूनिटी बढ़ाता है गुड में सेलिनियम और जिंक जैसे एंटी ऑक्सिटेंट बरपूर मातरा में पाये जाते हैं ये सरीर को फ्री रेडिकल्स और संक्रमन से बचाने का काम करते हैं यही वज़ा है कि गुड का सेवन सर्दियों में ज़्यादा किया जाता है एनिमिया को रोकता है एनिमिया को रोकने के लिए सरीर में RBC का परियाप्त अस्तर आइरन और फोलेट होने जरूरी हैं गुड में आइरन और फोलेट अच्छी मातरा में होता है जो एनिमिया को रोकता है एनिमिया के मरीजों को डॉक्टर भी गुड खाने की सलाह देते हैं इसके अलावा गुड खुन को भी साफ करता है periods के दर्द को कम करता है periods के दर्द को कम करने के लिए गुड एक प्राकिर्थिक उपचार का काम करता है जिन लोगों को periods में mood swings की सिकायत रहती है उन महिलाओं को भी गुड खाना चाहिए इससे मूड अच्छा रहता है और सरीर को आराम मिलता है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो है आपको मददगार लगा हो तो लाइक करें